आज सत्गुरुवार के वर्दानी दिवस की आपको धेर सारी शुबकामना है ओम शांती 21 मार्च 2024 के इश्वरिय महवाक्य पहले एक नजर मुरली के मुख्य पोइंट्स पर बाब ने कहा बच्चे आत्म अभिमानी अवस्था में टिकने की मंजिल बहुत बड़ी है मैं आत्मा हूँ और बेहद का बाप मुझे पढ़ाते हैं इस निश्चे में रहकर सुनने से धारना बहुत अच्छी होगी और आत्म अभिमानी भी बनते जाएंगे भाई भाई की बहुत मीठी द्रिष्टी रहे तो कभी देह अभिमान नहीं आ सकता अगर उच से उच बनना है तो यह प्रैक्टिस अच्छी रिती करनी पड़े फिर बाबा ने कहा नौलिज तो बड़ी सहज है लेकिन बच्चों को बहुत अंतर मुखी हो याद का अभ्यास बढ़ाना है याद से ही खुशी का पारा चड़ेगा देह अभिमान में आकर कभी चुई मुई नहीं बनना बाब की याद में रहेंगे तो कभी मुर्जाएंगे नहीं अपना चार्ट रखना चाहिए हम कहां तक आत्म अभिमानी बने हैं सबको भाई भाई समझ बात करते हैं कोई को दुख तो नहीं देते कदम कदम पर अपना पूरा पोता मेल निकालना चाहिए सर्विसेबुल बच्चों को बाप का परीचे देने बिगर सुख नहीं आएगा तडपन लग जाती है भले बाप ने काम धंदे के लिए छुटी दी है लेकिन याद की यात्रा भी जरूरी है उसके लिए भी टाइम निकालना चाहिए और लास्ट में बाबा ने कहा जो विचार सागर मन्थन करते रहते हैं उनके मुख से कभी कोई उल्टा सुल्टा अक्षर नहीं निकलेगा तुम्हें कभी क्रोध नहीं करना बच्चों को भी थपड नहीं मारना क्यूंकि वह भी आत्मा है बच्चा नहीं है तुम्हारा छोटा भाई है और अब सुनते हैं महवाक्यों को विस्तार से मुरली का सार मीठे बच्चे अंतर मुखी हो याद का अभ्यास करो चेक करो कि आत्म अभीमानी और परमात्म अभीमानी कितना समय रहते हैं प्रश्न जो बच्चे एकांत में जाकर आत्म अभीमानी बनने की प्रैक्टिस करते हैं उनकी निशानी क्या होगी उत्तर उनके मुख से कभी उल्टा सुल्टा बोल नहीं निकलेगा दूसरा भाई भाई का आपस में बहुत लव होगा सदाख शीर खंड होकर रहेंगे तीसरा धारना बहुत अच्छी होगी उनसे कोई विकर्म नहीं होगा चोथा उनकी दृष्टी बहुत मीठी होगी कभी देह अभीमान नहीं आएगा पांच्वां कोई को भी दुख नहीं देंगे ओम श्यांती रूहानी बच्चों प्रती सिर्फ रूह कहेंगे तो फिर जीव निकल जाता है इसलिए रूहानी बच्चों प्रती रूहानी बाप समझाते हैं अपने को आत्मा समझना है हम आत्माओं को बाप से यह नौलेज मिलती है बच्चों को देही अभिमानी हो रहना है बाप आए ही हैं बच्चों को ले जाने लिए भल सत्युग में तुम आत्म अभिमानी बनते हो प्रन्तु परमात्म अभिमानी नहीं यहां तुम आत्म अभिमानी भी बनते हो तो परमात्म अभिमानी भी अर्थात हम बाप की संतान है यहां और वहां में बहुत फर्क है यहां है पढ़ाई, वहां पढ़ने की बात नहीं यहां हर एक अपने को आत्मा समझता है और बाबा हमको पढ़ाते हैं इस निश्चे में रहकर सुनेंगे तो धारना बहुत अच्छी होगी आत्म अभिमानी बनते जाएंगे इस अवस्था में टिकने की मंजिल बहुत बड़ी है सुनने में बहुत सहज लगता है बच्चों को यही अनुभो सुनाना है कि हम कैसे अपने को आत्मा और दूसरे को भी आत्मा समझ बात करते हैं बाप कहते हैं मैं भल इस शरीर में हूँ प्रन्तु मेरी यह असुल की प्रैक्टिस है मैं बच्चों को आत्मा ही समझता हूँ आत्मा को पढ़ाता हूँ भक्ती मार्ग में भी आत्मा पार्ट बजाती आई है पार्ट बजाते बजाते पतित बनी है अब फिर आत्मा को पवित्र बनना है So, जब तक बाप को पर्मात्मा समझ कर याद नहीं करेंगे तो पवित्र कैसे बनेंगे इस पर बच्चों को बहुत अंतर मुखी हो याद का अभ्यास करना है Knowledge सहज है बाकि यह निश्य पक्का रहे कि हम आत्मा पढ़ते हैं, बाबा हमको पढ़ाते हैं, तो धार्ना भी होगी और विकर्म नहीं होगा, ऐसे नहीं, इस समय हमसे कोई विकर्म नहीं होता है, विकर्मा जीत तो अंत में बनेंगे, भाई-भाई की दृष्टी बहुत मीठी रहती है, इसमें कभी देह अभीमान नहीं आएगा बच्चे समझते हैं बाप की नौलेज बड़ी डीप है अगर उच तेउच बनना है तो यह प्रैक्टिस अच्छी रिती करनी पड़े इस पर गौर करना पड़े अंतर मुखी होने के लिए एकांत भी चाहिए यहां जैसा एकांत घर में धंदा धोरी में तो मि ना सके यहां तुम यह प्रैक्टिस बहुत अच्छी कर सकते हो आत्मा को ही देखना पड़े अपने को भी आत्मा समझना है यह प्रैक्टिस यहां करने से आदत पड़ जाएगी फिर अपना चार्ट भी रखना चाहिए कहां तक आत्मा भीमानी बने हैं आत्मा को ही हम सुन उनसे ही बात जीत करते हैं यह प्रैक्टिस बहुत अच्छी चाहिए बच्चे समझ से होंगे यह बात तो ठीक है देह अभिमान निकल जाए और हम आत्म अभिमानी बनते जाएं धारना करते और कराते जाएं कोशिश कर अपने को आत्मा समझ बाप को याद करना है यह बड़ा डीप है बड़े बड़े महारती भी समझ से होंगे बाबा जो दिन प्रति दिन सब्जेक्ट देते हैं विचार सागर मन्थन करने के लिए यह तो बहुत बड़ी पोइंट्स है फिर कभी भी मुख से कोई उल्टा सुल्टा अक्षर नहीं निकलेगा भाईयों बापस में बहुत लव हो जाएगा हम सब इश्वर की संतान है बाप की महिमा को तो जानते ही हो श्रीक्रेशन की महिमा अलग उनको कहते हैं सर्वगुण संपन्न प्रन्तु श्रीक्रेशन के पास गुण कहां से आए भल उनकी महिमा अलग है प्रन्तु सर्वगुण संपन् ग्यान सागर बापसे ही है ना? तो अपनी जाँच बहुत रखनी है. कदम कदम पर पूरा पोता मेल निकालना है. व्यापारी लोग सारे दिन की मुरादी रात को संभालते हैं. तुम्हारा भी व्यापार है ना? रात्री को जाँच करनी है कि हमने सब को भाई भाई समझ कर ब शीर सागर की तरफ जा रहे हैं, यह है विशे सागर, तुम अभी नारावण राज्य में हो, नाराम राज्य में हो, तुम बीच में हो, तो अपने को आत्मा समझ बाप को याद करना है, देखना है, कहां तक हमारी वहब भाई-भाई की द्रिष्टी की अवश्था रही? हम सब आत्माई आपस में भाई भाई हैं, हम इस शरीर से पार्ट बजाते हैं, आत्म अविनाशी है, शरीर विनाशी है हमने 84 जन्मों का पार्ट बजाया है, अब बाप आए हैं, कहते हैं मामे कम याद करो, अपने को आत्मा समझो आत्मा समझने से भाई-भाई हो जाते हैं यह बाप ही समझाते हैं बाप के सिवाए और कोई का पार्ट ही नहीं प्रेर्णा आदी की बात नहीं जैसे टीचर बैट समझाते हैं वैसे बाप बच्चों को समझाते हैं यह विचार करने की बात है इसमें समय भी देना पड़ता है बाप ने धंदा आदी करने के लिए तो कह दिया है लेकिन याद की यात्रा भी जरूरी है उसके लिए भी टाइम निकालना चाहिए सर्विस भी सब की भिन भिन है कोई बहुत टाइम निकाल सकते है मैगजीन में भी युक्ति से लिखना है कि यहाँ ऐसे बाप को याद करना होता है एक दो को भाई भाई समझना होता है बाप आकर सभी आत्माओं को पढ़ाते हैं आत्मा में दैवी गुणों के संसकार अभी भरने है मनुष्य पूछते हैं भारत का प्राचीन योग क्या है तुम समझा सकते हो परन्तु तुम अभी बहुत थोड़े हो तुम्हारा नाम निकला नहीं है इश्वर योग सिखलाते हैं जरूर उनके बच्चे भी होंगे वे भी जानते होंगे यह किसको भी पता नहीं है निराकार बाप कैसे आकर पढ़ाते हैं वे खुद ही समझाते हैं मैं कल्प कल्प संगम युग पर आकर खुद बताता हूं कि मैं ऐसे आता हूं किसके तन में आता हूं इसमें मुझने की बात नहीं यह बना बनाया ड्रामा है एक में ही आता हूं प्रजापिता ब्रह्मा दवारा सापना वह मुरब्वी बच्चा पहले पहले बनते हैं आदीस नातन देवी देवता धर्म सापन करते हैं फिर वही पहले नंबर में आते हैं इस चित्र पर समझानी बहुत अच्छी हैं ब्रह्म विश्नू सो ब्रह्मा कैसे बनते हैं? यह और कोई समझा न सके। समझाने की युकति चाहिए। अभी तुम जानते हो बाबा कैसे देवता धर्म की सापना कर रहे हैं? कैसे चक्र फिड़ता है? इन बातों को और कोई जान न सके। तो बाप कहते हैं ऐसे ऐसे युक्ति से लिखो यथार्थ योग कौन सिखला सकते हैं यह मालूम पड़ जाए तो तुम्हारे पास धेर आ जाए इतने सब बड़े जो आश्रम हैं सब हिलने लग पड़ेंगे यह पिछाडी को होना है फिर वंडर खाएंगे कि इतनी सब भक्ति मार्ग की हैं ज्यान मार्ग की एक भी नहीं तब ही तुम्हारी विजे होगी यह भी तुम जानते हो हर पांच हजार वर्ष के बाद बाप आते हैं बाप दवारा तुम सीख रहे हो औरों को सिखलाते हो कैसे किसको लिखत में समझाना है यह सब कल्प कल्प युक्ति जो बहुतों को पता पड़ जाता है। कितने डूबते मरते हैं यहां तो ऐसी बात नहीं। आधा कल्प तुम प्रालब्द भोगते हो फिर रावन राज्य से भक्ती शुरू होती है। उनकी निशानिया भी कायम हैं। विकार में जाते हैं फिर देवता तो नहीं रह गए। कैसे विकारी बनते हैं यह दुनिया में कोई जानते नहीं। शास्त्रों में लिख दिया है वाम मार्ग में गए। कब गए यह नहीं समझ से हैं। यह सब बातें अच्छी रिती समझने और समझाने की हैं। यह भी तब समझें जब निश्च बुद्धी हों। उनकी कशिश होगी। कहेंगे ऐसे बाब से हमको मिलाओ। प्रंतु पहले देखो घर जाने के बाद वह नशा रहता है। निश्च बुद्धी रहते हैं। भल याद सतावे चिठी लिखते रहें। आप हमारे सच्छे बाबा हो। आपसे उच्छा वर्सा मिलता है। आपसे मिलने बिगर हम रह नहीं सकते। सगाई के बाद मिलना होता है। सगाई के बाद तडफते हैं। तुम जानते हो हमारा बेहद का बाब, टीचर, साजन, आदी सब कुछ है। और सब से दुख मिला। उनकी एवज में बाब सुख देते हैं। वहाँ भी सब सुख देते हैं। इस समय तुम सुख के संबंद में बंद रहे हो। यह पुरुशोत्तम बनने का पुरुशोत्तम युग है। मूल बात है अपने को आत्मा समझना है। बाब को प्यार से याद करना है। याद से खुशी का पारा चड़ेगा। हमने सब से जासी भक्ती की है। पोता मेल रखना है। सारे दिन में कितनों को बाब का परीचे दिया। बाब का परीचे देने बिगर सुख नहीं आता। तडफन लग जाती है। यग्य में बहुत विग्न भी पड़ते हैं। मारें खाते हैं। और कोई सत्संग नहीं जहां पवित्रता की बात हो। यहां तुम पवित्र बनते हो तो असुर लोग विग्न डालते हैं। पावन बनकर घर जाना है। संसकार आत्मा ले जाती है। कहते हैं युद्ध के मैदान में मरेंगे तो स्वर्ग में जाएंगे। इसलिए खुशी से लडाई में जाते हैं। तुम्हारे पास कमांडर, मेजर, सिपाही आदी कहां कहां से आते हैं। स्वर्ग में कैसे जाएंगे। लडाई के मैदान में मित्र संबंधी याद आते हैं। अब बाप समझाते हैं सब को वापिस जाना है। अपने को आत्मा समझो, भाई-भाई समझो, बाप को याद करो, जो जितना पुरुशार्थ करेंगे उतना उच्च पद पाएंगे। वो लोग कहते हैं हम भाई-भाई हैं, प्रन्तु अर्थ नहीं जानते, बाप को ही नहीं जानते। लोग समझे हैं हम निश्काम सेवा करते हैं, हमको फ्वल की इच्छा नहीं, प्रन्तु फ्वल तो जरूर मिलना है, निश्काम सेवा तो एक बाप ही करते हैं, बच्चे जानते हैं, बाप की कितनी गलानी की है, देवताओं की भी गलानी की है, अब देवताएं किसी की हिंस तो कर नहीं सकते, यहां तो तुम डबल अहिंसक बनते हो, ना काम कटारी चलाना, ना क्रोध करना, क्रोध भी बड़ा विकार है, कहते हैं बच्चों पर बहुत क्रोध किया, बाप समझाते हैं थपड आदी कभी नहीं मारना, वे भी भाई हैं, उनमें भी आत्मा है, आत्मा छोटी बड़ी नहीं होती है, यह बच्चा नहीं, परन्तु तुम्हारा छोटा भाई है, आत्मा समझना है, छोटे भाई को मारना नहीं चाहिए, इसलिए श्रिक्रिश्न के लिए दिखाते हैं ओकरी से बांधा, वास्तों में ऐसी बाते हैं नहीं, यह भिन भिन शिक्षा बाकी श्रिक्रिश्न को क्या परवाह पड़ी है, माखन की, वह महिमा भी करते हैं, उल्टी चोरी की, तुम महिमा करेंगे सुल्टी, तुम कहेंगे वह तो सर्वगुण संपन्न, सोला कला संपुरन है, प्रन्तु यह गलानी की भी ड्रामा में नोंध है, अभी सब तमो प् पड़ाने वाला है बेहद का बाप, उनकी मत पर चलना पड़े, डिफिकल्ट से डिफिकल्ट यह सब्जेक्ट है, पद भी तुम कितना उच पाते हो, अगर सहज हो, तो सब इस इमतिहान में लग जाएं, इसमें बड़ी महनत है, देहे अभीमान आने से विकर्म बन जाएं इसलिए चुई मुई का दृष्टांत है, बाप को याद करने से तुम खड़े हो जाएंगे, भूलने से कुछ न कुछ भूल हो जाएगी, पद भी कम हो पड़ता है, शिक्षा तो सब को दी है, जिसकी बाद में गीता बनाई है, गरूड पुरान में रोचक बातें लिखी जो मनुश्यों को डर लगे, रावन राज्ये में पाप तो होते ही है, क्योंकि है ही कांटों का जंगल, बाप कहते हैं दृष्टी को भी बदलना है, बहुत समय से हीरे हुए हैं, इसलिए शरीर की तरफ प्यार चला जाता है, विनाशी चीज से प्यार रखने से फाइदा ह अविनाशी से प्यार रखने में अविनाशी बन जाता है, बच्चों को यही डारेक्शन है, उठते बैठते चलते फिरते बाप को याद करो, अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रती, मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग, रुषानी गुड मॉर्निंग, धार्णा के लिए मुख्य सार, पहली पोइंट, शरीर विनाशी है, उससे प्यार निकाल, अविनाशी आत्म से प्यार रखना है, अविनाशी बाप को याद करना है, आत्मा भाई-भाई है, हम भाई से बात करते हैं, यह अभ्यास करना है दूसरी पोइंट विचार सागर मन्थन कर अपनी ऐसी अवस्था बनानी है जो मुख से कभी कोई उल्टा सुल्टा बोल ना निकले कदम कदम पर अपना पोता मेल चेक करना है वर्दान निमित और निर्मान भाव से सेवा करने वाले स्रेष्ट सफलता मूर्त भव निमित और निर्मान भाव से सेवा करने वाले स्रेष्ट सफलता मूर्त भव सेवाधारी अर्थात सदा बाप समान निमित बनने और निर्मान रहने वाले निर्मान ता ही स्रेष्ट सफलता का साधन है किसी भी सेवा में सफलता प्राप्त करने के लिए नम्रता भाव और निमित भाव धारन करू इससे सेवा में सदा मोज का अनुभो करेंगे सेवा में कभी ठकावट नहीं होगी कोई भी सेवा मिले लेकिन इन दो विशेशाओं से सफलता को पाते सफलता स्वरूप बन जाएंगे स्लोगन सेकिंड में विदेही बनने का अभ्यास करो तो सुर्यवंशी में आ जाएंगे सेकिंड में विदेही बनने का अभ्यास करो तो सुर्यवंशी में आ जाएंगे अच्छा आज का अव्यक्त ज्यानमोती बहुत विशेस है सभी भाई बहने जरूर सुने अव्यक्त ज्यानमोती सुनने के लिए उपर दिये गए बोक्स पर क्लिक करें